1UI 5.0 update लाया है बहुत सारे कमाल के new features और I mean बहुत सारे useful features जिसको लेकर काफी सारे लोग excited एगी यार हमारे phone में ये update कब आएगा और हमें कब इस update के new features जो है वो use करने के लिए मिलेंगे सामसंग ने काफी सारे smart phones को 1UI 5.0 का update इंडिया में roll out कर दिया है लेकिन बहुत सारे smart phones ऐसे हैं जिसको लेकर अभी भी बहुत सारे लोग wait कर रहे हैं कि यार हमारे phone में कब ये update आएगा और हमें कब अपने smart phone में 1UI 5.0 के new features देखने को मिल जाएंगे तो देखें अभी तक जितने भी आपने 1UI 5.0 के features को लेकर YouTube पर विडियोज देखेंगे वो हो सकता है बड़े creators के channel पर देखेंगे जिसमें आपने 1UI के सारे features देखेंगे कि 1UI 5.0 में आपको क्या-क्या new features देखने को मिलने वाले हैं और आप ये भी expect करने होंगे कि आपके phone में ये जब update आएगा तो आपको भी ये सारे features अपने phone में use करने के लिए मिल जाएंगे लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है है वो जो सारे features बताए गए है वो S22 series मतलब Samsung की flagship series में आपको बताए गए है तो यहाँ पर जो Samsung के 1UI 5.0 के update है वो S22 series में सारे features देखने को मिल जाते हैं जो 1UI 5.0 में आपको देखने को मिलने वाल है लेकिन यहीं पर अगर आप यूज करें हैं Samsung का कोई mid range category का smartphone तो यह आपको 1UI 5.0 features को लेकर इतना जादा खुश नहीं होना है क्योंकि यहाँ पर Samsung के 1UI 5.0 के कुछ features है जो आपको अपने mid range category के smartphone में देखने को नहीं मिलेंगे तो Samsung यह चिंदी चोरी starting से करता है क्योंकि Samsung के mid range category के smartphone से 1UI के कुछ-कुछ features आपको missing देखने को मिलेंगे अगर आप भी excited है इस update को लेकर तो आज के इस फिडियो में हम बात करेंगे कि वो कौन-कौन से features है जो आपके mid range category के smartphone में आपको 1UI 5.0 update के साथ में देखने को नहीं मिलेंगे सबसे पहले तो आप मुझे comment करके बताइए कि 1UI 5.0 के कौन से feature को लेकर आप excited के यार ये features तो हमें बहुत जल्दी हमारे phone में use करना है उसमें से यार मुझे जो सबसे जादा feature पसंद आया है Samsung के 1UI का वो पसंद आया है maintenance mode वाला feature जो Samsung अपने flagship series के smartphones में ही provide करने वाला है लेकिन आपको mid range categories के कुछ smartphones में ये update देखने को नहीं मिलेगा मैं use करना हूँ A52s 5G और मेरे phone में फिलाल ये update नहीं आया है लेकिन जब भी ये update आएगा तो आपको हमारे channel पर सबसे पहले इसकी information मिल जाएगी और मैं आपको clear कर दूँगा कि A52s 5G smartphone में maintenance mode आपको देखने को मिलने वाला है या नहीं लेकिन यहाँ पर बात करते हैं कि maintenance mode कौन सा feature है और कैसे काम करते हैं सबसे पहले तो आपको अपने phone में कैसे check करना है कि आपके phone में अगर ये update आ चुका है वनिवाई 5.0 का तो आपको maintenance mode feature मिला या नहीं तो आपको जाना है settings में device cad and battery में और यहाँ पर आपको सबसे नीचे option देखने को मिल जाएगा maintenance mode का तो अगर आप इसको enable करते हैं तो आपका phone जो है वो maintenance mode में चला जाएगा इसका मतलब आप जब भी किसी को phone देते हैं तो आपका phone एकदम new हो जाएगा आपके phone में से सारा data जो है वो hide हो जाएगा इस feature को लेकर ही मैं excited to one UI 5.0 update को लेकर उसके लबाँ phone आपका ही repair के लिए देता है कुछ time के लिए तो यहाँ पर आप maintenance mode को on कर सकते हैं जिससे के सामने वाला आपका data access नहीं कर पाएगा तो यह feature आपको Samsung के mid range smartphones में देखने को नहीं मिलने वाला है one UI 5.0 update के साथ में अब बात करते हैं अगले feature की तो यहाँ पर जो अगला feature है वो है calling के दोरान notes add करने की मतलब जब भी आप call करते हैं तो यहाँ पर call screen पर ही एक notes add करने का option आपको Samsung के One UI features में देखने को मिलता है वो भी flagship series की smart phones में जिसमें आप calls के दोरान notes जो है वो type कर पाएंगे notes लिख पाएंगे तो यह feature भी आपको mid range categories के smart phone में नहीं मिलने वाला है उसके अलब यहाँ पर gallery में आपको object eraser वाला option में नहीं मिलेगा मतलब यहाँ पर Samsung के कुछ ऐसे कमाल के feature से जो आपको mid range categories के smart phones में देखने को नहीं मिलेंगे उसके अलब यहाँ पर आपको AOD animation नहीं मिलेगा जब भी आप phone को lock करते हैं तो जो AOD में animation आता है वो भी यहाँ पर आपको नहीं मिलने वाला है यह थे कुछ ऐसे features जो आपको Samsung के mid range categories के smart phones में देखने को नहीं मिलेंगे अगर आप सोच रहें कि यह सारे features आपके भी Samsung के mid range smartphones में आएंगे तो आपको excited नहीं होना है बाकि बेरे phone में जब भी अपडेट आएगा तो मैं इनके उपर भी एक dedicated video बनाऊगा तो आप काफी सारे लोग सोचेंगे कि Samsung ने ऐसा क्यों किया और Samsung ऐसा क्यों करता है तो देखियार जो लोग premium charges pay कर रहे हैं flagship level के smartphones के लिए तो वहाँ पर कुछ ना कुछ तो अलग होना चाहिए वही चीज़ attract करती है users को कि अगर आपको यह feature use करना है तो आपको उसके लिए flagship smartphone लेना ही होगा So that's it for the video I hope आपको इस video से कुछ help मिल पाईगी है समझने के लिए कि अगर आपके phone में अगर one UI 5.0 update आता है तो आपको जो features miss हो गया है वो किसकी वज़े से miss हो है और company ऐसा क्यों करती है So यही सब को से इस video में I hope आपको यह video पसंद आए होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यह जल्दी से इस video को लाइक कर दीजिए One UI update को लेकर सबसे पहले अगर आपको news चाहिए सबसे पहले आपको information चीए कि आपके phone में update कब आये का तो यह जल्दी से चैनल को subscribe करते हो कि आगे आने वाली वीडियो आप मिस नहीं करेंगे तो मैं मिलता हूं से क्लिए किसे इस इंट्रेस्टिंग वीडियो है थैंक्स अलोट फू वाचिंग